हेलो माई दिर फेंज वेल्कम टू माई यूटूब चानल आज हम सीखने जा रहे हैं एडिमेन फ्रेज जो आपके एक्जाम पॉइंट और व्यू से इंपॉर्टन है कुछ प्रीविस एयर के हैं और कुछ न्यू एडिमेन फ्रेज हैं जो एससे सीजल में के पॉइंट और व्यू से इंपॉर्टन है तो क्लास को एंट तक देखना अगर आप चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल एकन प्रेस कर देना विदाउट बेसिंग टाइम अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं आप चैनल को सब्सक्राइब का मतलब होता है वो नोकरी जो आराम दायक भी हो और जिसकी अंदर ज्यादा सेलरी भी हो तो हाई पेड एन कंफर्टिबल जॉब क्या कहलाता है एन आम चेर जॉब आप इससे भी याद कर सकती हो कि मतलब पढ़े लिखे अच्छे लोग की जॉब कैसे होती है कुर्सी बेट के अराम से जॉब करते हैं ठीक है ज्यादा उनको काम नहीं करना पड़ता इससे भी आप याद कर सकती हो तो कभी भी आपके एक्जाम में An armchair job आये इसका मतलब है ज्यादा तंख्वा और कम महनत वाली नौकरी तो इसका मतलब क्या होता है ज्यादा आये और कम महनत वाली नौकरी को हम क्या कहते है और armchair job नेक्स देखो add insult to injury इसका मतलब होता है जो आपने हिंदी में कहावत सुना है जले पर नमक छड़कना एक तो उसको insult भी कर दिया और उसको और नुकसान में पहुँचा दिया add insult to injury को आप इससे याद कर सकते हो कि किसी को भी harm भी कर दिया और उसको humiliate भी कर दिया हिंदी में क्या कहते हैं जले पर नमक छड़कना यह बहुत फेमस कहावत है इसी का इंग्लिश है add insult to injury जिसको to harm and humiliate भी कहते हैं next देखो bell the cat अब आपने हिंदी में यह वाली कहावत सुनी होगी कि बिल्ली के गले में घंटी कौन बांदेगा यानि सबसे पहला जोखिम कौन उठाएगा first step of taking risk ठीक है इसका मतलब क्या है bell the cat का मतलब कि बिल्ली के गले में घंटी कौन बांदेगा इसका कहावत का हिंदी मतलब होता है जोखिम उठाना ठीक है कोई ऐसा बड़ा काम करना जिसके इंदर रिस्क हो सबसे पहले रिस्क उठाने जाना अगला है देखो dance attendance upon इसका मतलब होता है किसी की इशारों पे नाचना जिसको हम to flatter भी कहते हैं और इंग्लिश में flatter word का मतलब होता है जिसे हम चापलूसी कहते हैं तो किसी के इशारों पर नाचना उसकी चापलूसी करना ही कहलाता है Dance attendance upon जिसको हम क्या कहते हैं किसी के इशारे पर चलना या जिसको चापलूसी भी कहते हैं चापलूसी भी कहते हैं Next देखो clip once wing इसका मतलब होता है किसी के पंक काट देना ठीक है clip कर देना किसी के पंक को काट देना यानि किसी की शक्ति को कमजोर कर देना जैसे कि अगर कोई भी board है उसके हम wings को बंद कर दे काट दे तो वो उड़ने में असमर्थ हो जाएगी यानि क्या मतलब है किसी की भी किसी को कमजोर करना अब देखो आगे के idiom and phrase को तो next idiom and phrase की statement है at once fingers end यानि जैसे बोलते हैं कि उंगली पर सब कुछ याद कर लेना आपने देखा होगा कि कई लोग होते ऐसे ऐसे करके याद करते रहते हैं तो उससे आप याद कर सकते हो at once finger end का मतलब है सब कुछ याद कर लेना हर किसी के बारे में पूरी जानकारी होना to have a complete knowledge इसको हम बोलते हैं at once finger end कभी आपके एक्जाम में इडिमिन फ्रेज आए इसका मतलब है पूरी जानकारी होना पूरी जानकारी होने को हम कहते है at once finger end next है bandy words अगर कभी यह चोटा सा I.S. statement bandy words इसका मतलब होता है abuse यानि किसी को गाली देना तो bandy words का मतलब to agree नहीं होता to abuse होता है जिसका मतलब होता है गाली देना ठीक है अगला word देखो beat black and blue इसका मतलब होता है पहले तो beat का मतलब होता है मारना अब आपने देखा होगा कि पिटाई करके पूरे शरीर को काला नीला कर दिया उससे भी आप याद कर सकते हूँ ब्लैक एंड ब्लू का मतलब बहुत ही जादा किसी को मारना beating mercilessly क्या कहलाता है beat black and blue मतलब बहुत पिटाई करना बहुत जादा पिटाई करने को क्या कहते है beat black and blue next statement है draw all line अब इसका मतलब क्या होता है settle limit मतलब किसी चीज की एक मर्यादा या सीमा तय कर देना जैसे कि कहते हैं कि लक्षमन रिखा खीच दी अब इसके आर पार नहीं जाना यानि किसी चीज की भी एक limit तय कर देना draw all line कहलाता है तो कभी आपकी एक्जाम में ये statement आए इसका मतलब क्या होता है किसी की भी सीमा या हद तय करना ठीक है अगला statement देखो bad of thorns मतलब क्या होता है काटो भरा बिस्तर जिसका मतलब कोई भी स्थिती जो बहुत ही जादा कठिन हो difficulties से भरी हो उसको हम क्या कहते है bad of thorns जैसे कि मैंने आपको बताया था जो words होते हैं उनकी meaning से भी आप बहुत सारे idiom in phrase के मतलब निकाल सकते हो जैसे कि bad सबको पता है बिस्तर thorns मतलब होते हैं काटे तो कांटों से भरा बिस्तर difficulty वाली स्थिती को कहते हैं जिसका मतलब क्या है कठिनाई से भरी स्थिती या समस्याएं जो होती हैं वो कहलाती हैं अब देखो आगे कि इडिम in phrases को so my dear friends next statement देखो be in the driving seat इसका मतलब होता है पूरी जिम्मेवारी लेना किसी चीज की पूरी responsibility लेना जैसे कि driving seat पे जो driver होता है उसकी क्या responsibility है कि जो भी bus है गाड़ी जो भी वो चला रहा है उसको पूरी तरीके से उसको ही संभालना है तो इसका मतलब क्या है be in the driving seat कभी idiom in phrase आये इसका मतलब होता है पूरी जिम्मेवारी लेना पूरी जिम्मेदारी लेना ठीक है अगला statement है a close-fisted person इसका मतलब क्या होता है feast क्या होता है सबसे पहले देखो feast का मतलब होता है मुठी ठीक है मुठी बंद करके रहना मतलब पैसे ही कम खर्च करना ज्यादा पैसे ना फिजूल खर्ची करना चंजूसी करना तो उन ऐसे लोगों को क्या कहते है miserly person यानि चंजूस वेक्ती को कहते है a close-fisted person के लाते हैं कंजूस फिस से आप याद कर सकते हो जो होती है मुठी मुठी बंद करके रहने वाले जो पैसे ना खर्च करे कंजूस को हम कहते हैं अगला वाड है out of the blue out of the blue इडिमिन फ्रेज का मतलब है occasionally जिसको हम कभी कभार कहते हैं occasionally हम जिसको कहते हैं जो चीजे कभी कभार हो कभी कभार है कभी कभी वाली चीजे out of the blue कहलाती है next statement है white collar workers white collar workers वो workers होते हैं जो skilled हो जैसे कि कुशल जिसको बोलते है skilled का मतलब क्या होता है कुशल मज़ूर यानि कुशल जो काम करने वाले जो export हो उनको कहते हैं अगर white collar workers का मतलब भी आप समझ सकते हो जैसे कि आप याद करने के लिए कर सकते हो कि जो dresses दी जाती है जब कोई course करते हैं कुछ हम ऐसा करते हैं तो हम एक particular dress दी जाती है यानि हम उसमें skilled हो रहे हैं इससे भी आप याद कर सकते हो कुछ भी ऐसी चीज जो आपको याद करा दे white collar workers का मतलब होता है जो skilled labor होते हैं जिसको हम kushal मज़दूर कहते हैं ठीक है अगला word देखो hand in glove hand in glove का मतलब होता है very close lesion जिसको हम बिल्कुल नजदी के सगे सम्मंदी भी कह सकते हैं और बहुत घनिष्ट भी कह सकते हैं जब हम gloves पहनते हैं अपने हाथ में तो हाथ और जो gloves होते हैं दोनों बिल्कुल चिपके हुए होते हैं इससे आप याद कर सकते हो hand in glove का मतलब close lesion होता है मतलब बहुत ज़्यादा जो बहुत नजदी की जिसे हम कहते हैं ठीक है अगला है paint the town red इसका मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा मौज मस्ती extreme enjoyment वाली जगा को या चीज को हम paint the town red कहते हैं इसको आप किसी भी तरीके से याद कर सकते हो main मतलब है बहुत ही ज़्यादा enjoyment वाली यानी खूब मौज मस्ती को हम कहते है अब देखो आगे की अगला statement देखो have green eyes इसका मतलब होता है इर्शयालू या जलने वाले लोगों के लिए हम कहते है ठीक है अब इसको आप याद कर सकते हो अपने आप से ही have a green eyes मतलब क्या होता है usually लोगों के eyes तो green होती नहीं है green है तो कुछ ने कुछ बात है यानी जो हमसे जल रहा है इर्शया कर रहा है, jealousy कर रहा है उसको हम ये statement में बोलते हैं have a green eyes का मतलब क्या होता है इर्शयालू को बोलते है जो जलने वाले होते हैं उनको बोलते है अगला है brown study, brown study का मतलब होता है state of daydreaming, जिसका मतलब होता है सपनों में खोए रहना, ठीक है मनगडन सपने सोचते रहना या सपनों में खोए रहना brown study कहलाता है, ठीक है आपको याद करना होगा brown study का मतलब क्या है, सपनों में खोए रहना नेक्स टेटमेंट है पीस ओफ केक का मतलब है बहुत आसान काम जैसे कि केक को खाना बहुत एजी होता है बहुत सॉफ्ट होता है तो इससे भी आप कर सकते हो पीस ओफ केक है यानि बहुत आसान है very easy task मतलब बहुत आसान काम कहलाता है पीस ओफ केक next है nuts and bolts nuts and bolts का मतलब है important part जैसे कि किसी भी machinery को चलाने के लिए अगर उसको हमें सही तरीके चलाना है तो वो अच्छी तरीके से बनी हो nuts and bolts की help से machine को त्यार किया जाता है यानि important role play करते हैं तो nuts and bolts का मतलब है important part जिसका मतलब है महत्वपूर्ण हिस्सा next ediment phrase देखो spit blood इसका मतलब है बहुत ही जादा गुसा spit blood का मतलब है गुसे में लाल होना बहुत ज़दा गुसा होना extremely angry कहलाता है जिसको हम कहते हैं बहुत गुसा होना so my dear friends यह class यहाँ पर finish हो रही है छोटी सी class थी बट important थी इसके अंदर बहुत सरे नए नए ediment phrases थे जो एससे सीजिल के लिए important है अगर आपको यह class समझ में आई हो तो please वीडियो को like कर देना चैनल पर नहीं हो तो चैनल को subscribe करेना अब हम मिलेंगे अपनी next class में तब तक के लिए thanks for watching